नमस्कार दोस्तों, आज का ये वीडियो मैंने बनाया है वीगन्स के लिए, खासकर उन वीगन्स के लिए जो अभी नए नए वीगन बने हैं या बनने की सोच रहे हैं बहुत स्ट्रांगली कि मैं वीगन बनता हूं। और उनके लिए भी है ये वीडियो जो वीगन का प्रचार करते हैं, जो लोगों से कहते हैं कि वीगनवाद क्या है, वीगन कैसे बने, क्या-क्या करना चाहिए आपको। तो यहाँ पे अगर आप वीडियो देखेंगे तो यहाँ पे मैंने बहुत सारे बातों को जिक्र किया है, बहुत सारे बातों का, उसका टाइमलाइन आपको नजर आएगा। सो जो भी बात आपके मतलब की है उस टाइमलाइन पे जाके आप देख लें कि मेरे क्या मत है उस विषय पे। फाइनली आप लोगों के मत सुन के खुद सोचिएगा कि क्या सही है और वो करें। सो जो लोग बहुत धार्मिक होते हैं वो धार्म, धर्म में जो लिखा हुआ है प्रिंसिपल, जो सिद्धांत, उसको एकदम स्ट्रांगली फॉलो करते हैं कि ये जब कहा है ना तो ना, फिर आप कर ही नहीं सकते, किया तो नर्क, वैसे एकदम कड़क। पर यह फर्क है veganism और धर्मों में। veganism कहता है कि जहां तक हो सके वहां तक प्लीज न करें। अगर आपकी जान की बात आ जाए, दूसरा कोई चारा ही नहीं है, बहुत महत्वपूर्ण है, तो आप ठीक है इस्तेमाल कर लें, यूज कर लें, बचा लें अपनी जान को। सो वीगनवाद वो कहता है। लेकिन धर्मों में लिखा हुआ है, या जो बहुत ही धार्मिक व्यक्ति वो तो कहता है मैं जान दे दूंगा पर मैं हाथ नहीं लगाऊंगा, इस्तेमाल नहीं करूंगा। ये आप मानना चाहते हैं, ठीक है, ये आपकी बात बहुत बढ़िया, इसमें मुझे कुछ नहीं कहना। लेकिन veganism ये नहीं कहता। veganism कहता है जहां तक हो सके, कोई पर्याय नहीं है आपके पास, there is no other choice and this is the only way you can survive. अपनी इसी तरीके से जान बचा सकते हो, तो अपनी जान का संरक्षण कर लो, आप इंपॉर्टेंट हो। ये कहता है veganism. एक और बात जो ये वीगन मूवमेंट में आ रहा है वो है कि आप कितने सच्चे, अच्छे, ऊंची कोटि के वीगन हो, कितने प्योर हो। वो हम इंसान की फितरत ही है कि जहां देखो हम ऐसे ये बंटवारा कर देते हैं, अलग-अलग कर देते हैं, अलग-अलग जाति बना देते हैं कि तू ऊंचा, तू नीचा, मैं ये वो वो, पता नहीं क्यों हमारी ज़रूरत है। और वो हम ये सब समझ के जब तोड़ के वीगन बनते हैं, उसके बाद वीगन बाद में भी ये आ जाता है कि आप टोटल फॉलो नहीं करते हो, आप कम फॉलो करते हो, आप थोड़े से कम वीगन हो। जो सच्चा वीगन है वो एंटी नेटलिस्ट भी होता है, वो मिनिमलिस्ट भी होता है, वो एंटी कंज्यूमरिज्म भी होता है, वो ये होता है, फला होता है, वो होता है, वो है सच्चा ऊंची कोटि का वीगन। तो यहां पर भी हमने वो कहीं पे वो स्टेटस बना दिया है, मैं 18 साल से वीगन हूं, मैं इतनी ऊंची का, आप अभी अभी बने हो, आपको पता नहीं, आप नीचे।
ऐसे नहीं होता है और होना भी नहीं चाहिए। सो आप जो वीगन्स हो, आपसे मेरा अनुरोध है कि प्लीज़ ये बंटवारा न करें। एक दूसरे को हम मोटिवेट करते रहते हैं, एक दूसरे को हम सपोर्ट करते रहते हैं। कभी कोई फिसला तो बोले कोई बात नहीं, तो फिसल गया, गलत था, मैं हूँ, संभल जाओ, क्या मदद चाहिए मुझसे बता, मैं देता हूँ। और वो करें आप। उनसे कहें कि आपको लगता है कि सात्विक दूध ठीक है, इसलिए आप कभी कभार हफ्ते में एक बार वो ले लेते हो। आप वहाँ जब गए उस धर्मशाला में, वहाँ पे आपने हाँ कह दी, आपको गलत लगता है पर वो व्यक्ति को उस समय सही लग रहा, तो उसको फटकारें नहीं, उसको कोसे नहीं, उसको लात नहीं मार दें कि चल तू आज से वीगन नहीं रहा, तो ये नहीं है तो वो नहीं है। एक तो आप होते कौन हो ये कहने वाले कि तू वीगन है या नहीं। हम में से किसी के पास ये अधिकार नहीं है कि हमें वीगन सर्टिफिकेशन दे, अच्छा तू वीगन, ये रहा सर्टिफिकेट, लगा छाती पे वीगन, ये तुम second grade vegan, third grade vegan. हम में से किसी के पास ये अधिकार नहीं है। हम सब ये काम करते हैं सिर्फ पशुओं के लिए, उनके लिए करते हैं हम ये। सो अगर आपके आसपास कोई ऐसे फिसल रहा है, उसका सोच में थोड़ा सा थोड़ा सा कुछ अलग सोच रहा है, तो उसको मोटिवेट करें, उसको बताएं कि भैया सोचो आप, समझो आप, दें उसे समय, वो फिसल गया आएगा, अच्छा व्यक्ति है, अच्छे व्यक्ति की अच्छाई को टच करें, उसको समझाएं, लोगों को अपने साथ लेके चलें, ये निकालना, दूर करना, ये सब न करें। अगर आपका किसी के साथ नहीं बनता तो उस व्यक्ति से दूर रहें आप, पर उसको बदनाम ना करें, उसके पीछे बात ना करें, ये ना कहें वो वीगन ऐसा है वो वैसा है, उसकी ज़रूरत नहीं है हमें। हम अपना काम करें। आपसे नहीं जमता मेरा, ठीक है भैया आप अपना काम करो, अपने क्षेत्र में करो, मैं अपना काम करता हूँ यहाँ पर, क्योंकि हम काम कर रहे हैं पशुओं के लिए। और ये ज़रूरी नहीं कि हम दोनों हाथ पकड़ के ही काम करें तो होगा। आपकी हमारी नहीं बनती, ठीक है आप अपना करें, मैं अपना करता हूँ। सो प्लीज़ ये वीगनवाद में ये बंटवारा ना लाए, वीगनवाद में ये पॉलिटिकल मूवमेंट ना बनाए। वीगनवाद वो नहीं है। वीगनवाद में हम सब बराबर हैं, हम सब वीगन हैं। कभी कभार मैं भी फिसलूंगा, मुझे संभाल लेना। सो जब हम वीगन बन जाते हैं, veganism जीते हैं, वीगनवाद जीते हैं, तब हम चीट डे नहीं कर सकते। तब ये एक जीवन शैली है, ये एक प्रिंसिपल जीते हैं, हम एक फिलॉसफी जीते हैं। यहाँ पे चीट डे नहीं आ सकता क्योंकि हमें पता है वो गलत है। आप ऐसे नहीं कह सकते कि मैं चोरी नहीं करूँगा, मैंने चोरी बंद कर दी, लेकिन हर हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार चीट डे और वो एक संडे जाके मैं चोरी कर लूँगा।
सुनने में बड़ा अजीब लगता है। वीगनवाद जब आप फॉलो करते हैं तो उसमें चीट डे की बात करना वैसे ही हुआ। या तो आप कह रहे हैं कि मैं कोशिश कर रहा हूँ, कोशिश जारी है, लेकिन अगर आपने कह दिया कि मैं वीगन और मैं ये समझ गया, मानता हूँ गलत है, बंद कर दिया मैंने, उसके बाद ये चीट डे क्या होता है? हाँ, गलती हो जाए, आपको पता नहीं था, आपने देखा नहीं, ingredients आपने ठीक से पढ़ा नहीं, आपको लगा कि ये वीगन ही होगा, नहीं निकला, वो ठीक है, वो गलती हो गई। और जैसे मैंने कहा ये इंसानियत का है, अच्छाई का है, गलती हो गई, अपने आप को माफ़ कर दें, ध्यान रखें। पर ये <laughs> चीट डे नहीं डाल सकते आप कि मैं हफ्ते में दो बार चीट डे रखूँगा, पाँच दिन वीगन हूँ। आप कहें मैं वीगन बन रहा हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, कोई बात नहीं। सो, कई बार मैंने देखा है कि कुछ वीगन्स के बीच में मतभेद हो जाते हैं, डिबेट हो जाता है, कभी-कभी बात इतनी बढ़ जाती है कि लड़ने लगते हैं। डिबेट ये होता है कि अगर मैंने ऑलरेडी कुछ लेदर प्रोडक्ट, कुछ सिल्क के प्रोडक्ट खरीद लिए हैं बहुत साल पहले और वो अब भी है मेरे घर पे, तो क्या करूं मैं उसका? उसको मैं फेंक दूं, जला दूं, क्या करूं? वो तो रिसोर्सेज का वेस्ट वेस्ट हो जाएगा, पैसे का वेस्ट हो जाएगा जो ऑलरेडी लगा हुआ है। सो मेरे पास ऑलरेडी एक सिल्क की साड़ी है, उसको अगर मैं जला दूं तो फिर मैं क्या नया खरीदने जाऊं? तो वो रिसोर्सेज, संसाधन फिर लग गए। सो कुछ लोगों का मानना है कि हमें वो रखना चाहिए और इस्तेमाल करना चाहिए। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, आप वीगन बन गए, आपको पता चल गया कि पशु पदार्थ सब क्रूरता से आता है, तो आपको इनका टोटल परहेज करना चाहिए। तो यहाँ पे सही उत्तर क्या है? मैं ये कहूँगा, आप अपने आप से सोचें, अपने विवेक को जगाएं और सोचें कि क्या करना चाहिए। अगर आपने ले लिया और आपको लगता है कि ये फेंक देने से रिसोर्सेज वेस्ट हो जाएंगे, ठीक है सर, फेंके नहीं, किसी और को दे दें। पर इससे भी कुछ लोगों को लगता है कि फिर आपने पशु पदार्थ लोगों को दे दिया। इसका कोई सिंपल आंसर नहीं होता। सो इसलिए आप सोच, सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि आप अभी वीगन हो, आप अभी से नहीं खर्चने वाले किसी भी पशु क्रूरता पे, आप अभी से कोई भी नया वस्तु नहीं खरीदोगे, वो मार्केट को आप इनकरेज नहीं करोगे। मेरे लिए वो मेन बात है। आपने उसको घर पे ही रखा, फेंका नहीं, किसी और को दे दिया या आपने उसको जला भी दिया, ये मेरे लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं है। हाँ, अगर आप अपने आप को वीगन घोषित करते हो, लोगों को बताते हो कि मैं वीगन हूँ और ये सब परहेज़ करना चाहिए, तो कम से कम अगर आप ये लोगों को बता रहे हो तो उस समय आप लेदर जैकेट ना पहने, फिर वो दोगलापन लगेगा। सो अगर आप एक्टिविज्म करते हो, लोगों के सामने जाते हो, तो प्लीज़ ये सब पहन के डिस्प्ले ना करें। फिर वो बड़ा अजीब लगता है कि बंदा सिल्क के खिलाफ बात कर रहा है लेकिन सिल्क की साड़ी में खड़ा है।
मैं वीगनवाद का एक सरल सा डेफिनेशन देता हूँ कि अपने जीने और खाने के लिए किसी भी पशु या पशु पदार्थ का उपयोग न करें, पशुओं का शोषण न करें, जहाँ तक हो सके वहाँ तक। ये सिंपल सा डेफिनेशन में देता हूँ। अब ये भी लोगों को बहुत भारी लग जाता है कि अरे आपका कहना है कि मैं कोई भी पशु पदार्थ इस्तेमाल नहीं करूँ, कोई भी जानवर का प्रोडक्ट नहीं इस्तेमाल करूँ, डेयरी भी बंद कर दूँ, तो लोगों को यही बहुत पहाड़ लगता है कि ये हम कैसे करें, और वो डरे रहते हैं। उस पर भी जब हम में से कोई दो तीन बातें और जोड़ देता है कि नहीं अब आपको सिर्फ फ्रूट्स खाना चाहिए, सिर्फ ऑयल फ्री खाना चाहिए, शुगर का त्याग कर दें, सिर्फ रॉ खाएं, तो सामने वाले को लगता है कि ये तो यार कुछ अजीब ही बात हो गई, ये तो नामुमकिन सा बात है जो मेरे परे है ही नहीं, तो छोड़ो, मैं वीगनवाद की ओर देखता ही नहीं हूँ। सो आपका ओवर एंथुजियाज्म, आपका ये ज़्यादा जो है कि बहुत बढ़िया सेहत हो सामने वाले का, ये जो आप ज़्यादा प्रचार कर देते हो वीगनवाद को छोड़ के कुछ और बातों का, सामने वाले को डरा देता है। वीगनवाद का जो कॉज है उसका नुकसान होता है, हानि होता है। या ऐसा भी होता है बहुत बार कि बहुत सारे लोग वीगनवाद के साथ दूसरी सारी बातें जोड़ देते हैं कि अगर आप वीगन बनोगे तो आपको ये एंटी नेटलिज्म ये फॉलो करना चाहिए, वीगन बनोगे तो आपको फेमिनिस्ट होना चाहिए, वीगन बनोगे तो आपको इंटरसेक्शनल होना चाहिए, ब्ला ब्ला बहुत सारी बातें, और ये बहुत कॉम्प्लिकेट कर डालता है। तो इसकी ज़रूरत नहीं है। हो तो बहुत बढ़िया, आपकी अपनी सोच, आपका अपना दिल, पर ज़रूरी नहीं है। वीगनवाद का सिर्फ सिंपल डेफिनेशन यही है, और वीगनवाद सिर्फ पशुओं के लिए है। सो वीगनवाद का डेफिनेशन है अपने जीने और खाने के लिए जहां तक हो सके किसी भी पशु का शोषण न करें, जहां तक हो सके, सिंपल। सो जो व्यक्ति वीगन जीवन शैली अपनाता है, उसने जो समाज में ऑलरेडी सोच चल रहा है उसको चैलेंज किया है, उसको तोड़ा है, नया विचार एक अपनाया है कि नहीं इसकी ज़रूरत नहीं है, मैं कुछ नया सोचूंगा। सो ये शक्तिशाली लोग हैं जो सोचते हैं। सो इनकी सोच और भी बढ़ेगी, ये कहेंगे कि अगर मैं सेहत के लिए कर रहा हूँ तो मुझे सेहत के लिए ये भी करना चाहिए, मुझे तेल बंद करना चाहिए। ये व्यक्ति शायद आके चल के ये कहेगा कि मेरे सेहत के लिए मैं शक्कर भी बंद कर दूंगा, मैं रॉ खाऊंगा, यानी सिर्फ कच्चा खाऊंगा, सिर्फ फल फूल खाऊंगा, सिर्फ फल, फ्रूटेरियन डाइट पे जाऊंगा। तो प्लीज़ समझें, ये इस व्यक्ति की सोच है, इस व्यक्ति की ज़रूरत है, ये वीगनवाद की ज़रूरत नहीं है। veganism का सिंपल से डेफिनेशन, खाने और जीने के लिए, अपने खाने और जीने के लिए किसी भी पशु का शोषण न करें, किसी भी पशु का उपयोग न करें जहां तक हो सके तो।
सो उसके लिए आपको पशु पदार्थ का त्याग करना होगा, उससे दूर करना होगा, उस, उसका परहेज करना होगा। पर ये fruitarian, oil free diet, raw diet, ये सारे जो हैं, ये वीगनवाद की ज़रूरत नहीं है। ये आप चुने इसके आगे आपको क्या-क्या करना है अपने सेहत के लिए। पर प्लीज़ इसे कंपलसरी ना बनाए कि अगर आप वीगन हो तो आपको सारे तेल का त्याग करना होगा, शुगर का त्याग करना होगा, सिर्फ कच्चा खाना होगा। जी नहीं, प्लीज़ मिक्स करके लोगों को कंफ्यूज ना करें। आप समझें, वीगनवाद कहता है कि सरल सादा खाएं और किसी भी पशु का शोषण न करें। सो प्लीज़ याद रखें, वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन ये दोनों डाइट होते हैं। वैसे ही फ्रूटेरियन, रॉ फ्रूट्स खाना, रॉ वेजिटेबल्स खाना, ग्लूटेन फ्री खाना, ये सारे डाइट हैं। लेकिन veganism, वीगनवाद डाइट नहीं है। हम वो कैटेगरी में नहीं आते। हम सिर्फ खाने की बात नहीं करते कि यही खाएं, हम कहते हैं कि ये जीवन शैली जिएं, एक करुणामय जीवन शैली जिएं जहां आप सारे जीव की चिंता करते हैं। आप कहते हैं कि मेरी वजह से कोई भी जीव को तकलीफ ना हो, न मेरे इस्तेमाल में न मेरे जीने में। सो मैं वो न पहनूंगा, न वो मैं सवारी करूंगा, न वो मैं कुछ भी, सबसे दूर रहता हूं मैं। वैसे ही मसालों का त्याग कर देना, सिर्फ ब्लैंड खाना, ब्लैंड यानी जिसमें ज़्यादा नमक ना हो, टेस्ट ना हो, वैसा ही खाना, ये सब वीगनवाद की ज़रूरत नहीं है। ये आपका अपना पर्सनल चॉइस है कि आप कैसे जीना और खाना चाहते हो। वीगनवाद के साथ एक और बात जो लोग जोड़ देते हैं वो है मिनिमलिज्म। देखिए, मिनिमलिज्म बहुत अच्छी बात है, इस पे हमने एक वीडियो भी बनाया है, ज़रूर देखें आप। लेकिन मिनिमलिज्म वीगनवाद की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आप करेंगे, आपका पर्सनल चॉइस बहुत अच्छा। सो veganism कहीं पे यह नहीं कहता कि आप फॉरेन का ब्रांड ना खरीदें, एमएनसी का कम प्रोडक्ट ना खरीदें, पैकेज्ड आइटम ना खरीदें, ये सब वीगनवाद नहीं कहता। पर अगर आप इन सबसे, इन सब का परहेज़ करके सिर्फ लोकल जो देसी मिले वो इस्तेमाल कर सकते हो, बहुत बढ़िया, ये आपका चॉइस है। पर वीगनवाद की ज़रूरत नहीं है ये, क्योंकि वीगनवाद सिर्फ इतना कहता है कि पशुओं का पदार्थ, पशुओं का इस्तेमाल अपने खाने और जीने के लिए न करें जहाँ तक हो सके। सो अगर आपको और कुछ नहीं मिल रहा, बस एक पैकेज एमएनसी का वेफर ही मिल रहा है, आप खा सकते हैं, प्रोवाइडेड उसमें मिल्क सॉलिड्स या ऐसा कुछ ना हो। चूँकि वीगनवाद भी कहता है कि जहाँ तक हो सके किसी का दुरुपयोग ना करो, जहाँ तक हो, हो सके कम से कम इस्तेमाल करो, अच्छे इंसान बनो, तो ये फिलॉसफी जो है ये इसके साथ थोड़ा जुड़ता है। हो तो बहुत बढ़िया, आपकी अपनी सोच, आपका अपना दिल, पर ज़रूरी नहीं है।
सो वीगनवाद जो है ये कैपिटलिज्म के खिलाफ नहीं है, वीगनवाद जो है ये कम्युनिज्म के खिलाफ भी नहीं है, न सोशलिस्ट के साथ है। हम पॉलिटिकली किसी भी चीज़ के साथ नहीं जुड़ते। ये आपका अपना पर्सनल चॉइस है कि वीगन होते हुए आपको क्या फॉलो करना है, आपको कैपिटलिस्ट बनना है या आप रशिया और चाइना में रहते हैं आपको कम्युनिस्ट रहना है या आपको सोशलिस्ट रहना है, ये आपकी अपनी मर्जी। बस इतना वीगनवाद कहता है कि प्लीज़ जो भी आप पॉलिटिकल मूवमेंट फॉलो करते हो, जो भी आपके पॉलिटिकल बिलीफ है, आप प्लीज़ कोई पशु पदार्थ का इस्तेमाल ना करें, पशु का शोषण ना करें, जहाँ तक हो सके। ये वैसे ही एक शब्द आता है कंज्यूमरिज्म, भोगवाद। सो कंज्यूमरिज्म और भोगवाद गलत है। अगर हम सिर्फ कंज्यूम करते रहेंगे, सिर्फ भोगते रहेंगे, तो हम उतना उतना रिसोर्सेज इस्तेमाल कर लेंगे जो ज़रूरत ही नहीं उतना, उन सब पे पैसे खर्च कर देंगे, हमारा उतना डेट बढ़ जाएगा, उतना लोन बढ़ जाएगा, हमारा नुकसान होगा। और अगर पैसे हैं भी तो सही जगह की जगह ये सब फालतू चीज़ों में ज़ाया होगा। सो कंज्यूमरिज्म तो डेफिनेटली फालतू है। ये बड़ी बड़ी कंपनियां मार्केटिंग करके हमें पागल बनाते हैं, हाँ, लेकिन कंज्यूमरिज्म अलग मैटर है, वीगनवाद अलग मैटर। ये ज़रूरी नहीं कि अगर आप veganism फॉलो करते हो या वीगनवाद के हो या वीगन हो तो आप कंज्यूमरिज्म टोटली अवॉइड करें, ज़रूरी नहीं है। पर अगर आपने कंज्यूमरिज्म भी किया तो अच्छी बात है, ज़रूरी नहीं है। पर ये एक और बात जो लोग जोड़ते हैं वीगनवाद के साथ वो है एंटी नेटलिज्म। एंटी नेटलिज्म यानी आप कोई बच्चे पैदा नहीं करेंगे, क्योंकि बच्चे जब पैदा होते हैं तो वो सिर्फ संसाधन का उपयोग करते हैं। एक बच्चा अपने पूरी ज़िंदगी में जो वो 50, 60, 70, 80 साल का जीता है, उसमें कितना संसाधन इस्तेमाल कर लिया। सो ये एंटीनेटलिज्म कहता है कि बच्चे आते हैं, इनको दुख ही मिलता है इस संसार में, तकलीफ ही मिलता है और वो भोगते हैं, क्योंकि और कोई और क्या करेंगे, सिर्फ कंज्यूम ही करते रहेंगे। और रिटर्न में नेचर, प्रकृति को कुछ नहीं देता इंसान। क्या देते हैं हम? हम अपना ही करते हैं। सो प्रकृति को फर्क नहीं पड़ता इंसान रहे या ना रहे। तो वैसे एंटीनेटलिज्म कहता है कि बच्चे पैदा करने की ज़रूरत नहीं है। चूंकि वीगनवाद भी कहता है कि जहाँ तक हो सके किसी का दुरुपयोग ना करो, जहाँ तक हो, हो सके कम से कम इस्तेमाल करो, अच्छे इंसान बनो। तो ये फिलॉसफी जो है ये इसके साथ थोड़ा जुड़ता है। सो कुछ लोग कहते हैं कि आप अच्छा और सच्चा वीगन तब हो जब आप जब आप एंटीनेटलिस्ट भी हो। ज़रूरी नहीं है। हो सकता है आपके ऑलरेडी चार बच्चे हैं, कोई बात नहीं, आप फिर भी वीगन बन सकते हो, चारों बच्चों को भी वीगन बनाएं। हो सकता है कि आप शादी करके बच्चे पैदा करें, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं है कि वीगन होने के लिए आप एंटीनेटलिस्ट ही हो। हो तो बहुत बढ़िया, आपकी अपनी सोच, आपका अपना दिल, पर ज़रूरी नहीं है।
इसी के साथ कुछ लोग ये भी कहते हैं कि सच्चा अच्छा वीगन वो जो नास्तिक हो, एथिस्ट हो, क्योंकि बहुत सारे कुछ प्रचलित वीगन जो हैं दुनिया के वो एथिस्ट हैं। तो बहुत लोगों का ऐसा मानना है कि आपको भी एथिस्ट होना चाहिए, आप धार्मिक नहीं रह सकते। जी नहीं, इसका भी वीगनवाद से कोई लेना देना नहीं है। आप अच्छा वीगन बने, अच्छा इंसान बने, अहिंसक बने, अच्छा मानवता फॉलो करें, धार्मिक रहें या नहीं क्या फ़र्क पड़ता है। रहें आप धार्मिक, रहें आप स्पिरिचुअल, रहें आप रिलीजियस, बस पशुओं का शोषण न करें, उनको हानि न पहुंचाएं, उनका दुरुपयोग न करें। आप रहें नास्तिक या रहें आस्तिक, वीगनवाद का ये कोई मापदंड नहीं है कि वो हो गए तो आप अच्छा वीगन। जी नहीं। कुछ लोग कभी-कभी आपसे कहेंगे कि आप कहते हो वीगन कम से कम नुकसान करो, पशुओं को हानि न पहुंचाओ, लेकिन आप जब ये बादाम खाते हो या अवोकाडो खाते हो तो ये तो बहुत पानी इस्तेमाल करते हैं, अवोकाडो तो फॉरेन का है, तो ये कंज्यूम करते हुए, ये खाते हुए आप कैसे वीगन बन गए? आप वीगन नहीं हो। अगर आप सच्चा वीगन हो तो आपको ये सब खाना बंद करना होगा। सो जैसे मैंने आपको समझाया, वीगनवाद का डेफिनेशन कहता है कि पशुओं का शोषण ना हो, पशुओं का इस्तेमाल न करें, उनका दुरुपयोग न करें, उनको हानि न पहुंचाएं। सो बादाम खाने में आप वीगन कम या ज़्यादा नहीं होते, लेकिन अगर आपको ऐसे लगता है कि मैं वही खाऊं जिसमें कम से कम संसाधन लगे, बादाम के बिना मैं चला सकता हूं, तो आपकी अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, बादाम न खाएं आप। अवोकाडो फॉरेन से आता है, हमारा देसी नहीं है, ऐसे नहीं कि नहीं खाएंगे तो तकलीफ हो जाएगा, पर अगर आप परहेज करोगे बहुत अच्छी बात है, उतने संसाधन बचेंगे, उतना ट्रांसपोर्टेशन बचता है। पर वीगनवाद के लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आप बादाम, काजू, अवोकाडो ये सब खाना बंद कर दें। करोगे तो ये आपने अपने आप से चुना, ये आपकी अपनी मर्जी। जैसे ही वीगनवाद की बात करते हैं तो सोया फटक से आ जाता है, जैसे कि सोया नहीं खाएंगे तो आप वीगन नहीं। सोया कोई ज़रूरत नहीं है वीगन बनने के लिए। अगर आपको सोया पसंद नहीं है, सोया से परहेज़ है, सोया नहीं खाना चाहते, न खाएं। आपके वीगन रहने से क्या लेना देना है इसका? बस पशुओं का हानि ना करो, आप वीगन। जब आप वीगन बन जाते हैं तो आप जितने भी प्रोडक्ट्स हैं उनके सामग्री पढ़ते हैं कि क्या लिखा है, कोई पशु पदार्थ है या नहीं। सो बहुत बार आपने पढ़ा होगा मे कंटेन ट्रेसेस। सो ये मे कंटेन ट्रेसेस का क्या मतलब है?
मे कंटेन ट्रेसेस का मतलब होता है कि ये उत्पाद, ये जो प्रोडक्ट है, ये जो भी फैक्ट्री में बनाया वहाँ पे दूसरे प्रोडक्ट्स भी बनते हैं। सो हो सकता है कि उसका ट्रेस, जैसे हमारा जो वीगन प्रोडक्ट बनाने से पहले वहाँ पे शायद अगर उन्होंने चॉकलेट बनाया तो हो सकता है कुछ ट्रेस मिल्क सॉलिड्स के रह जाएं, ट्रेसेस ना के बराबर, लेकिन अगर आप उसको माइक्रोस्कोपिक टेस्ट करेंगे तो मिल सकता है। सो वो वो कहते हैं कि मे कंटेन ट्रेसेस। सो ये हमें चलता है क्योंकि उस पदार्थ में, उसके इंग्रेडिएंट में कोई एनिमल प्रोडक्ट नहीं था। अब बदकिस्मती हमारी कि वीगनवाद इतना बड़ा नहीं है कि ऐसे स्पेसिफिक फैक्ट्रीज हैं जो सिर्फ वीगन प्रोडक्ट बनाते हैं। सो चूंकि वीगनवाद अभी बढ़ रहा है, हमारे बहुत सारे प्रोडक्ट ऐसे कंपनीज में, ऐसे फैक्ट्रीज में बनेंगे, ऐसे होटल्स में बनेंगे जहां दूसरा भी होता है। जैसे अगर आप कहीं से बर्गर खा रहे हो तो आप उनको बोलोगे वीगन बर्गर बनाना मेरे लिए, बटर नहीं, घी नहीं, कोई एनिमल फैट नहीं, एनिमल सॉलिड्स नहीं, आप ये सब कहोगे, लेकिन उससे पहले वहाँ पे कुछ और बना था। सो वो एकदम परफेक्ट चेक करना बड़ा मुश्किल है क्योंकि veganism अभी बढ़ रहा है। हम कहते हैं कि कोई बात नहीं, ये प्रोडक्ट में आप जान के अपनी ओर से कुछ नहीं डालना, नहीं डाला ठीक है। सो वीगन कभी ना कभी ये सुनता है कि पाम ऑयल जो है उसको खाना बंद कर दें क्योंकि वो वीगन नहीं है, नॉन वीगन है, क्योंकि उसकी वजह से बहुत सारे ओरांगुटान, बहुत सारे जानवरों को तकलीफ हुई है। सो प्लीज समझते हैं कि ये क्या मुद्दा है। वैसे मेरे मत से, मेरा क्या, किसी के भी मत से, जो थोड़ा सा भी होशियार हो उसके मत से पाम ऑयल वीगन ही है, क्योंकि पाम ऑयल आता है पाम ऑयल से, जो कि वनस्पति है, पाम वहाँ से आता है। और पाम ऑयल बनाने में कोई भी पशु का इंग्रेडिएंट्स नहीं लगता, पशुओं की ज़रूरत नहीं होती, उनके सामग्री की भी ज़रूरत नहीं होती। सो इसलिए पाम ऑयल जो है वीगन ही है। पर इंसान इतना बुरा है, हम इंसान इतने बुरे हैं कि हम ये पाम ऑयल बनाने के लिए जंगलें काट देते हैं, बहुत सारे जंगल काटते हैं। तो वो जंगल में जितने जितने भी वो प्राणी हैं, जितने भी उस वन में रहने वाले जितने भी पशु हैं, उन सबको हानि हो जाता है, उनका घर बर्बाद हो जाता है, वो बेचारे तहस नहस हो जाते हैं, बच्चे मर जाते हैं, वो मर जाते हैं। सो उस कारण ये इंसान का ग्रीड, इंसान की भूख, इंसान का लालच, और ऐसा हमने खाली पाम ऑयल के लिए नहीं किया, हमने सबके लिए किया है। जहाँ जहाँ हमने जंगले काटे वहाँ वहाँ हमने वो पूर्ण विनाश किया है। सो जब हम ऐसा पूरा विनाश कर देते हैं और वहाँ पे जब हम सोया उगाते हैं तो सोया वीगन ही है, या वहाँ पे अगर हम चावल भी उगाएं तो चावल वीगन है। लेकिन वहाँ पे इंसान ने अपने लालच में बर्बादी कर दी, जंगल जला दिया, खेत जला दिए, जो भी। तो वो जो किया वो इंसान का लालच, इंसान अच्छे से कर सकता था पर नहीं करता, क्योंकि हमें बहुत जल्दी जल्दी पैसे कमाने हैं, हम थोड़ा भी ख्याल नहीं करते किसी और का। ये हमारा, हमारी असंवेदनशीलता। पर पाम ऑयल वीगन है।
जो वीगन है उसने आज नहीं तो कल, या नहीं सुना तो सुनोगे आप कि अबॉलिशनिस्ट क्या है, वेलफेयरिस्ट क्या है। हम अबॉलिश अबॉलिशनिस्ट है, हम वेलफेयरिस्ट नहीं है। सो समझते हैं इसका क्या मतलब है। अबॉलिशन का मतलब होता है टोटल बंद, अबॉलिश कर दो, इसको खत्म कर दो। सो वीगन कहता है कि आप प्लीज ये जानवरों का शोषण बंद करें, टोटल बंद, जानवरों का शोषण बंद करें, जानवरों को मारना बंद करें, टोटल अबॉलिश करो, खत्म करो। इसमें समझौता नहीं करते कि आप एक लाख मार रहे हो, चलो उसमें से दस हज़ार कम कर दो, अभी नब्बे हज़ार मारो, फिर अस्सी हज़ार मारो, ठीक है कम हो रहा है, ठीक है आप अच्छा कर रहे हो, बढ़िया। सो वीगन ऐसे बात नहीं करता। हमारे लिए पशुओं का शोषण गलत है, गलत है, गलत है। एक मार रहे हो, सौ मार रहे हो, गलत है। कम कर रहे हो, ठीक है साहब आप कम कर रहे हो, अच्छी बात है, पर हमारी मांग टोटल बंद। आप कम कर रहे हो, अच्छी बात है, अप्रिशिएट करें, बंदा कम कर रहा है, उसको प्रोत्साहन करें कि और कम करो। लेकिन हमारी मांग ये नहीं कि आप प्लीज़ कम करें, हमारी मांग है प्लीज़ आप बंद करें। वो कम कर रहा है, हम उसको कहेंगे अच्छी बात है सर, कर रहे हैं आप, अच्छी बात है, पर बंद करें, बंद करें, बंद करें, अत्याचार बंद हो। ये नहीं कहा जाता, कानून ये नहीं कहता कि आप खूनी हो, डकैती हो, चलो कम कर दो, गलत है। कानून कहता है बंद करो, और वैसे ही वीगन कहता है बंद करो। वेलफेयरिस्ट जो हैं ये काम करते हो कि, कि जो लॉज ऑलरेडी चल रहा है, जो दुर्व्यवहार आज की तारीख में कानूनन है, जो ठीक है, उसको थोड़ा वेलफेयर यानी उसको थोड़ा और अच्छा करो। जैसे मुर्गियों को आप एक दूसरे के सामने मारते हो, वो कहते हैं कि भैया आप मार रहे हो, आपका कानून अलाउ करता है, सारे लोग कहता है ये ठीक है, चलो कम से कम थोड़ा प्यार से करो, उसको अलग से निकाल के मारो, एक दूसरे के सामने न मारो, उसको ऐसे डब्बे में बंद रखना, अकेले में इसको लेके जाके मारना अलग से, ताकि वो एक दूसरे के सामने मरता हुआ ना देखे। वो है वेलफेयरिस्ट की वैसे करो। जबकि वीगन बोलता है कि आपने सामने मारा, आगे मारा, पीछे मारा, ये सब खाली कॉस्मेटिक है, ये आपने मेकअप कैसे किया वो बात हो गई। हम कहते हैं बंद करो, गलत है, सामने मारा पीछे मारा सब गलत है, आप मारने के लिए लाए जीव को, वो गलत, वो वीगन बात कहता है। सो वेलफेयरिस्ट कहता है कि आप गाय भैंस के साथ ये अत्याचार कर रहे हो, ठीक है अभी सब कर रहा है, हर कोई कर रहा है, चलो इसको आप नाक में नकेल न डालें, इसकी जगह आप प्लास्टिक डालें, प्लास्टिक से कम तकलीफ होता है, पर तकलीफ है, उसका शोषण है। वीगन कहता है गलत, बंद। वेलफेयरिस्ट कहता है कम से कम अच्छा करो यार, थोड़ा अच्छा करो। देखिए मैं ये नहीं कह रहा कि जो वेलफेयरिस्ट के लिए काम कर रहे हैं वो गलत हैं, टोटल बुरे लोग हैं, अच्छी बात है वो अपना कर रहे हैं, लेकिन वीगन वो नहीं करता। वीगन कहता है गलत गलत है, पशुओं का शोषण बंद करो। पर अगर कोई वेलफेयरिस्ट का काम करता है तो मैं जाके उसको जलील नहीं करता, मैं उसको तड़काता नहीं हूँ, मैं कहता हूँ कि भैया आप कर रहे हो अच्छी बात है, पर मैं तो कहूँगा टोटल बंद हो। हमारी बात उन तक पहुँचे, आज नहीं तो कल वो भी बंद करवाएंगे पूरा।